नमस्कात दुट्स्तों स्वाकत आपका आपके प्रेंस ने जाने की बहुत दिवियान क्लास नंबर 17 याने के 17 आजम करने वाले हैं तो उसके बाद हम बात करेंगे लेकिन अभी ऍभी क्लास की बात करेंगे नमबर सीरीज है ये 25 कोश्चन है शुरू करें उससे पहले जाएंगा अनेकेडमी पर बात करें इस्पेसल प्राइज ओफर चला है जिसमें आपको 25% का डिसकाउंट अभी मिला कर जो आप अभी सब्सक्रिप्सन लेतो हो लिमिटेड टाइम ओफर है जितना जल्दी हो सके और जिनको भी सब्सक्रिप्सन लेना होगा ये कोमेंट करके बता देंगे ठीक और इसके अलावा बात करें ये स्पेसल प्राइज ओफर है आप देख सकते हो कि वन येर का सब्सक्रिप्सन सिर्फ लगबग 4973 में मिल जाएगा और 6000 में 2 येर का सब्सक्रिप्सन ले सकते हो ये लिमिटेड टाइम ओफर है जितना जल्दी हो सके आप ले लिजे ठीक चलिए इसके अलावा स्सी कॉमबेक टेवरी संडे होता ही संडे भी होगा स्सी कॉमबेक का लिंक में लिंक डिस्क्रिप्सन में है और अनकेडमी भी मुझे फोलो कर ले जाएगा वहाँ पर भी मेरी क्लासेश चलती है ठीक और अनकेडमी के आप की बात करने वहाँ फ्री में भी बहुत सारे प्रैक्टिस सेट अवेलबल है पेड में भी है प्लास वालों के लिए भी उपी दे सकते हो चले शुरू करें पहला कोशन आपके सामने स्क्रिन पर आपके चल्ल को सब्स्क्राइब भी कर लो ठीक और अपने दोस्ट फ्रैंड्स जो भी रिलेटिव साँ उनके साथ सेयर भी कर दिया करो निम्लिकित में से कौन से गुरुत्वी स्थिरंग जी की काई है मैंने आपको क्या बताया था न्यूटन के गुरुत्वा करशन नियम से कहा जाता है किनी दो पिंड है मालो जिनका द्रबिमान है M1 और M2 है इनके बीच अगर जो दूरी मालो इनके बीच दूरी आर है क्या है दूरी आर है ठीक तो न्यूटन के गुरुत्वा करशन नियम ये कहता है कि ब्रह्मान में किनी दो पिंडो के मद्ध कारे करने वाला बल कारे करने वाला बल उनके आकरशण बलके द्रबिमानों के गुड़नफल और तथा उनके गुड़नफल के तथा उनके भी दूरी आर के वर्ग के व्यूत करमानुपाती होता है जिसमें जी आपका आता है सारवात्री गुरुत्वा करशन ये तार जिसकी वैलू पूछा जाया तो 6.67 गुड़े 10 पे घाते माइनस 11 न्यूटन मीटर स्क्वाइर प्रती किलो ग्राम स्क्वाइर होता है ये मातरक होता है और यही आपसे पूछा है कि गुरुत्वी स्थिर माइनस 11 ठीक है चले कुश्य नमर 2 की बात करें वेग मापी या टैको मीटर का प्रयोग किसके मापन के लिए किया जाता है गुरुत्वा कर्शन गुरुत्वा कर्शन गुरुत्वा कर्शन गुरुत्वा कर्शन गुरुत्वा कर्शन गुरुत्वा कर्शन गुरुत्वा क बॉल दोबने के लिए हम टैको मीटर का प्रयोग करते हैं किसका टैको मीटर का ठीक है कैली परस आप सब पता है एक जूल कितने के बराबर होता है एक जूल तो एक जूल की बात करें अगर चुर अर्ग में देखोगे 10 to the power 7 अर्ग के बराबर होता है एक electron volt किते के बराबर होता है 1.6 into 10 to the power minus 19 joule के बराबर होता है ये भी याद रखेगा 1 kilowatt घंटा भी पूछे तो ये भी याद रखेगा 3.6 into 10 to the power 6 joule के बराबर होता है ठीक 6 joule के बराबर होता है एक कैलोरी बराबर कितना होता है 4.18 जूल ये सारे आप यूनिट याद रखना है तो एक जूल बराबर 10 पे पावर 7 अर्ग, option number C, question number 4 की बात करें, चंदर्मा पर वायुमंडल नहीं पाए जाने का करण क्या है, चंदर्मा पर वायुमंडल नहीं पाए जाने का करण क्या है, याद रखने का चंदर्मा पर वायुमंडल क्यों नहीं पाए जाता, क्योंकि गुरुत्वा करसल बल्कि अधिक छिड़ता के कार, चंदर्मा पर वायुमंडल नहीं पाए जाता, option number A यहां पे राइट अंसर हो जाएगा, पाच की बात करें, वैग्यानिक जिनोंने सरुप प्रित्वी चारो और घुमती है, प्रित्वी सूरी के चारो और घुमती है, तो यह कापर निकसने हो जाता, option number C, कापर निकसने, ठीक, न्यूटन ने क्या दिया था, न्यूटन ने गती के नियम दिये थी, गती के नियम दिये थी, न्यूटन ने, अगर जो मैं बात करूं डॉल्टन ने डॉल्टन ने परमालू सिध्धान दिया था परमालू सिध्धात दिया था डॉल्टन ने इसके अलावा आइंस्टाइन ने इबराबर mc square आप पड़ते हो दिया था छे की बात करें निम्रगित में से कौन सी एक रासानिक प्रतिक्रिया नहीं है तो यहां इदखेगा अब घटर रासानिक क्रिया औक सी एक राइट आइंसर होगा एक रासानिक नहीं है ने की वह पुनाय मूल रूप में लोड़ सकता है जैसे बर्प थो सवस्ता में रहता है उसे लिक्विड में भी कर सकते हैं गैस में भी कर सकते हैं लेकिन लेकिन हम बात करें लेकिन अगर जो हम बात करें कि जो रासानिक प्रक्रिया होती उसका पुनाय चक्रण नहीं हो सकता चलिए क्वेश्चन नमबर साथ की बात करें बहुत पुराने माडल पैंडूलम घड़ी की कारे पध्दती पूरी तरीके से किस पर आधारित थी जाती थी और सर्दियों महा में तेज हो जाती थी और चंद्रमा पर ले जाने पर उसका आवर्तकाल बढ़ जाता था ये भी ध्यान लखेगा इसी जो लोलक होता था ना उसकी लंबाई बढ़ जाती थी जो धागा होता था उसकी लंबाई बढ़ जाती इस कालर से आवर्तका तो हम कौन सी घड़ी ले जाएंगे, पेंडूलम घड़ी नहीं ले जाएंगे, ठीक, वहाँ पेंडूलम घड़ी आ उपयोगी नहीं होती, वहाँ पेंडूलम घड़ी ले जाते हैं, क्वार्च घड़ी ले जाते हैं, ठीक, चरिए, क्वार्च घड़ी का प्योग किया जात इन में से किसी ने नहीं किया था पेंडूलम घड़ी काविस्कार किया था क्रिश्चियन यूगोस ने यूगोस ने ठीक कब 1556 में ठीक है थर्मोस्कोप काविस्कार किस ने किया था गलीलियो ने गलीलियो ने थर्मोस्कोप काविस्कार किया था एलवी एडिसन की बात करें तो एडिसन ने ग्रामो फोन का विस्कार किया था ठेक चलिए क्वेशन बात करें नौँ जब अनेक छोटी छोटी बूदे मिलकर बड़ी बूद की रचना करती है तब उर्जा क्या होती है तो जब छोटी छोटी बूदे मिलकर बड़ी बूद का निर्माल करती है तो द्रवों का प्रिष्ट छेत्फल बढ़ता है क्या होता है द्रवों का प्रिष्ट छेत्फल बढ़ता है और अता है क्या होता है प्रिष्ट तनाव के इगरुद इसे कारे संपन होता है जिससे क्या होती है उर्जा मुथ होती है उर्जा मुथ होती है प् को नदी के मुकाबले समुद्री पानी में तैरना आसान क्यों लगता है क्योंकि समुद्री पानी का घनत हो साधाल पानी से जादा होता है इस कारल से क्या होता है घनत हो अधिक हो नहीं क्या और विस्था पी द्रौ का भार अधिक हो जाता है और उसमें तैरना आसान होता है विद्धु चुम्ब की तरह की आविरती नियूंतम होती है बाबू मैंने कल वाले क्लास में क्या बता है था आपको याद करना पड़ेगा R, M, I, V, U, X, Y याद करना पड़ेगा R, M, I, V, U, X, Y R, M, I, V, U, X, Y मैंने उल्टा याद किया है R है आपका रिडियो वेवस रिडियो वेवस, रीडियो तरंगे याद है माइक्रो वेवस माइक्रो वेवस I है इंफरा रेड इंफरा रेड वेवस B है विजिबल वेवस विजिबा उसके बाद U V है अल्टाम वायलिट ठिक Hで X Show आप्रेज और य है आपता गामा, गामा रेज, तो ये आपको बता चल गया, देखो, अगरidos मैं बात कनूँ आवरिति की क्रम में बढ़ता क्रम ये है, यानि कि नीचे से उपर जाता है, तो ये frequency आवरिति का बढ़ता क्रम है, और उपर से नीचे आता है, तो ये तरंग दैर का बढ़ता करम है तो आवरिती नियूंतम किसकी होगी नियूंतम रेडियो वेवस की होगी यानि की आपका रेडियो तरंग की आपसे पूछे किसकी आवरिती ज्यादा होगी तो यह बढ़ता करम है यानि की गामा की आवरिती ज्यादा होगी किसकी तरंग दैर्द ज्यादा होगी radio wave की तरंग दैद जादा होगी किसकी तरंग दैद गम होगी gamma wave की तरंग दैद कम होगी gamma और UV ultraviolet के बीच में को नहीं X-ray जहकल यह question आया था तो यह आपको याद करना पड़ेगा RMI VUXY RMI VUXY ठिक याद करोगे तभी होगा नहीं तो एक जाम में आपका यह question आएगा 100% railway group D में आएगा और गलत करके बाबू चले आओगे तो याद करना पड़ेगा तो क्या answer होगा radio तरंग ठिक चली question number बात करें 12 ओजून परत जीव सल की रच्छा किस से करती है तो ओजून परत जीव सल की रच्छा यूवी रेच से करती है पराबैगनी की लो से करती है option number A right answer होगा पराबैगनी विक्रड से ओजून हमारी रच्छा करती है पराबैगनी विक्रड से ओजून हमारी रच्छा करती है option number 8 राइड है ठीक ओजोन परत की खोज किस ने की थी चार्ल्स फैबरी ने फैबरी निखे थी 16 सितंबर ओजोन डी मनाते हैं ध्यान रखिएगा 13 की बात करें चमगादल अंधेरे में भी उड़ सकता है क्यों भाई क्योंकि वो अपने द्वारा योवी रेज उत्पन करता है अल्टा सोनिक वे उत्पन करता है जिसकी साहता से मार्क दर्शन करता है ठीक option number C भाई ये दिवाल है चमगादल योवी रेज उत्पन करेगा योवी रेज रेफलक्ट होके वापस आएगी यानिकी चमगादल को पता सल जाएगा कि भाई परावर्त हो रहा है यानिकी आगे खतरा है तो मुरी जाएगा ठीक फिर छोड़ेगा ये होता है question number 14 चोड़ा है किसी द्रव का वासपंदर की स्पर्टी पेंड होती है तो वासपंदर की बाद के द्रव के ताप मार पर निर्वर करती है चारो और वायू के ताप पर निर्वर करती है द्रव के सत्य के छेट पर यार यार हमें सभी पर निर्वर करती है नमबर D राइट आतार होगा थे Q1 के बात करें करें आजद कल पेट्रोल में सीचा नहीं मिला जाता था घ्खा सीचा लेकिन प्राइज भी कम हो जाएगा इससे ठीक है और सस्ता भी पढ़ेगा कस्टमर को और काम तो वही करेगा ठीक तो यह बात चल लए है और यह होने वाला है जल्दी ठीक इतनौर वाला पेट्रोल मिलेगा तो आगे चले गर्षचान नमर 16 की बात करें ताप मान सिल्सियस पहँाने पर क्या होगा यह मानो सरीर का सामान निताप दिया है 98.6 यह बदलने की जरुवत ले नहीं है यह हो जाएगा डेकरी सलस्या में 30 इसलिए अब बदलना चाहते हो तो आप रिलेशन यानिकि सम्बन याद रखना सम् f-32 बटे 9 और बराबर होता है k-273 बटे 5 यह अगर जो आपको याद है तो अगर जो आपका Kelvin दिया है Fahrenheit पूछे बता सकते हो Kelvin दिया है Celsius बता सकते हो माफ कीजिए तो इसका अंसर बता सकते हो ठीक चलिए हमसे पूछा है हमें दिया है Fahrenheit पे हमको बताना है Celsius में तो हमसे इन दूनों का यूज़ कर लेते हैं तो चलो बता देते हैं एक बार सॉल कर दें चलो तो सी बराबर हमारा क्या हो जाएगा अठाइब दस मलों चे हो जाएगा और पाच का उधर मल्टिप्लाइ करेंगे बते नौ इसको मल्टिप्लाइ करेंगे 333 बते नौ हो जाएगा यानि की काटेंगे तो 37 डिग्री सेल्सियस होता है केल्विन में पूछता तो 310 केल्विन होता है चलिए और इसका ही राइट है शरूपा यहीं की बात करें निम्रका मिलान कीजिए निम्रका मिलान करिए एक कोशन आता आपका सल्सियस बेर वर फारेंगे पर पर माने पर कॉन सा ऐसा यदा नमा समान होता है Princip minus 40 degree Celsius तो वास्पन की बात करें उर्दुपातन देखो भाई कपूर का जलना उर्दुपातन की प्रक्रिया तो कपूर का जलना क्या होता है ठोस से सीधा गैस बनता है ठोस से सीधा गैस बनता है ठिक चलिए पिघलना क्या होता है पिघलना यानि की ठोस से द्रो में, ठोस से द्रो में, पिखलना, ठीक, उर्दुपातन की बात करें, द्रो से गैस में परिवतन, द्रो से गैस में परिवतन, को हम वास्वन बोलते हैं, द्रो से गैस में, उर्दुपातन हो गया और पिखलना हो गया, ठोस से आपका पिखलना ठोस से द्रो में, और हीमिकारड की बात करें, गैस से द्रौ में, ठीक, ये देख रहे ना कौन सा option सही होगा, आगे चले question number हम बात करें, question number बात करें, अठा रहे, उस्मा गतिखिए के परथम नियम का संब्द होता है, तो उस्मा गतिखिए के परथम नियम ऊर्जा संदच्छड के नियम पर अ कास कार्ल गॉस्टनर के ने किया था ये भी याद रखिएगा option number C right answer होगा 20 की बात करें हमारे घरों में विद्धुत आपूर्ती 220 वोल्ट AC होती है 220 का मान आपूर्ती की क्या दरसाता है ये आपूर्ती की प्रभावी वोल्टता को दरसाता option number B आपूर्ती की प्रभावी वोल्टता को question number 21 की बात करें यदि अफ बराबर 0 तो किया कारिका होगा तो कार ये बराबर डबलू बराबर होता है F into D बल into बल के दिसा में विस्थापन यानि कि F 0 है तो D भी 0 हो जाएगा multiply करेंगे तो कार ये आपका क्या होगा 0 सुन्नी होगा option number B सुन्नी जूल होता है ठीक है ये question मैंने इस लिए लिया जोकि ये railway group D group D 2018 third shift के exam में आया होगा था ठीक तितना simple numerical था 22 की बात करें यदि किसी ध्वनी की तरंग आवरिती 50-60 तो इसका आवरतकाल आवरतकाल का formula था T बराबर एक बटे आवरिती आवरिती कितना एक बटे 50 यानि कि 0.2 सेकंड हो जाएगा option number इसका D ये भी आया होगा था railway group D में बाइत 360 पटे ठीटा minus 1 ये बताया था मैंने 360 पटे 120-1 ठीक बारत या 36 और 3-1 यानि कि 2 यानि कि option number C question number 24 की बात के लिए एक उत्ता लेंस की focus दूरी 25 cm उसकी छमता ग्याद करें छमता कौन डियोप्टर में हम आपते हैं फोकस दूरी दिया बराबर 25 cm इसको मीटर में बदल सकते हैं तो 0.25 मीटर हो जाएगा ठीक छमता निकालना है छमता या अवेस छमता या आवेस एक ही होता है तो तो प बराबर उता वन अपन या बराबर वन अपन 0.25 यह हम अगर जो दसमर हटाएंगे तो हमारा लगबग सौरी दसमर हटाने के लिए हम उपर सौ करेंगे सौ करेंगे तो 25 बटे 25 यानिकी चार्ड डियोप्टर में मामते है लाइंस की चमता अप्सन नमबर टी राइट चार डिग्री इसके बाद आपको डवलू निकलना तुट व क्या होता है कार्य डवलू बड़ाबर तो यहाँ पे हो जाएगा आपको निकालना क्या है क्या निकनलना घाम कॉध Wait Q तो वी कितना दिया 10 वर क्यों कितना दिया 4 यानि कि 40 जूल हो जाएगा जूल कारिकी उनिट जूल होती ऑक्सन नमर सी तो अब बदाए कोई दिक्कत हुआ किसी भी कोश्चन में छोटा-छोटा कोश्चन था निमेरिकल भी छोटे-छोटे फार्मूले थे अब इसमें भी कत नहीं होना चाहिए एक सिंपल दरीके से सोल हो गया वह यह इसी प्रकार से यह सिरीज कंटीनू रहेगी और इतने कोश्चन कर लेंगे इतने कोश्चन कर लेंगे कि इसी ने सोची ना होगी ठीक और यह भाई मुझे भी आदत पढ़ गे यह सारी चीज़े बोलने की ठीक और आई होप आप चैनल को सब्सक्राइब करोगे बाबू और लाइक करोगे और ठीक है और टेलीकराम को जरू जान का जिसमें पीडियोफ आपको मिल जाएगी चलिए मिलते हैं सब्सक्राइब में जैन दोस्तों जया भाई